अगर आप भी हैं चाई के सोकिन और चाई पिना नहीं छोड़ सकते हैं तो इन बातों का रखे ध्यान सेहत के लिए बेहद है जरूरी आज की इस आधनी क्यूग में हमारे दिन की सुरुवात चाई के साथ होती है और चाई आज के समय में लगभग जादतर लोगों के जीवन का हिस्सा बन गया है रोज सुबह उठते चाई नास्ते में चाई भुफिस दुकान में जाने के बाद चाई खाना खाने के बाद चाई साम में चाई रात में चाई का सिवन करते हैं ऐसे में एक दिन में बहुत सारे लोग कई कप चाई पी जाते हैं चाई पीना आपके लिए भले ही सौक हो लेकिन ये आपके सिहत के लिए नुकसान दायक भी हो सकती है लेकिन आपको चाई पीने के आदर बन गई है और आप चाई पीना नहीं छोड़ सकते हैं तो आई रुएट चिकित सक से जाने किन किन बातों का रखे ध्यान जिससे नहीं होगा चाय का कोई साइड इफेक्ट से आज के देट की एक पर शौक हो गया है ताइम abbiamo पास का तरिक seventh के लो गकिन इसके नुकसान के विशन में और फाइदे के विशन में लोगो को जानता ही Perfect लियुट और इसका लोग कि शेवन करते हैं चाय में कुछ इक तरफ ऐसे हैं तप ऐसे हैं जो कि हमारी मान सिख्ता को थोड़ी से र्लैक्स करता है इसलिए हम लोग चाय की तरफ ज़़ आतर्शिफ्न पर यहां पेर क्रूप टाइम पास करना है उसके रिदे आतर्शिफ हो ज क्याया ली अचाहता हूं सअच सबीटों करका नुक्सान पहुता है वार नीरियमly 묶ना उस जर इस बबुदधा में वार की जपाधम करने बहुत अची चीज नहीं है और भारतिय परंपर अचीज नहीं है यह इंग्रेज आये थे तो उस समय हमारे देश में चाय पिला के लोहों को अपना बराने की कोसी किया है उन्होंने और इसका स्यवन हम भारतियों को कम से कम करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए और चाहिए के स्थान पर अगरती हम कुछ पे लें तो शुवा में जैसे गरम पानी में आंग नंगो अद्रक तोलसी पत्र इलैची दालचेनी लॉंग इस परकार के आवशनियों का इस परकार के जो आहार्द रब्य हैं इनही आहार्द रब्यों का फांड तयार करके या फि मानसिक शक्ति के लिए शुदा की जागरती के लिए पाचन के लिए सब के लिए अच्छा है और आप किस परकार से चाहिए हैं इनाची आदिद्यकर के तो जागा में चाहिए हैं